नमस्कार आप देखे रहें इंडिया खबर लाइव आपके साथ में अनुवरे शर्मा खबर आ रहे हैं गुजरात के नर्मदा जलिसे भारत के लोपरिश सरदार बल्ला भाई पटेल के विश्यू की सबसे उची प्रतिमा स्टैच ओफ यूनिटी नर्मदा के किनारे स्थित ह विश्यू की सबसे उची प्रतिमा को देखने के लिए हजारों सैल आनी हर दिन के वड़ी आते हैं श्रेश्च भारत भावन का निर्माणी नियात्रियों के विश्राम करने के लिए ही किया गया है लेकिन जिन यात्रियों का श्रेश्च भारत भावन सामने से स्वागत कर पीछे से यही इमारताली छवी का बदनुमा दाग छोड़े जा रही है श्रेश भारत बावन का संचालन रमादा एंको और संभाल रही है यहां पर प्रवासियों की रुखने की पर खाने पीने की विवस्था की गई है लेकिन दुख की बात यह है कि श्रेश भारत बावन मे में संदेश देते आए हैं थोड़ी दिन पहले ही केवडिया कॉलोनी में 17 सितंबर को अपने जनम दन के दिन प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी केवडिया आये थे केवडिया में नर्मदा मुछसफ का शुवारम भी उन्हों नहीं किया था उनकी ही उनकी ही सोच का काता की हिंदुधर्मक fractions के अनुसार गंगा मी नाने से लोग पविथ होते हैं लेकिन नर्मदा के मात्र दर्शन से लोग पवित्र हो जाते हैं ऐसी पवित्र नर्मदा नदी को श्रेश भारत बावन दूशित कर रहा है आने वाले वक्त में देखना हुआ क्या गुजरात सरकार इस तरह की लापरवाई पर सक्ती से प्रशाशन में बैठे आला अफसरों के खिलाफ कारवाई करती है या नहीं आखिर क्या वज़ा है कि श्रेश भारत बावन इतनी बड़ी चूप कर रहा है इंडिया कपर लाइफ के लिए गुजरात नर्मदा से गौतम वियास के रिपोर्ट यहां पर यह स्रेश भारत बावन के लोग इसका संचलन करते हैं उन लोगों की यह बैदर कारे सामने आई है और यह गटर का गंदा पानी जो है वह नर्मदा में मिलने से नर्मना मया भी दूसित हो रही है इंडिया-खबर लाइफ से में गवतम व्यास कुजरात